नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करने वाले हैं Uzbekistan के बारे में, जो अभी अपने संविधान में बदलाव करने वाला है। हाल ही में वहां पर एक referendum हुआ जहां पे काफ़ी लोगों ने उस referendum का समर्थन किया और इस referendum को इतना ज़्यादा समर्थन मिलने के बाद अब संविधान में बदलाव होगा। अब यहाँ पे सोवियत टाइम के जो कानून है उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। अब आप सोचेंगे वेट, सोवियत यानी प्रेजेंट टाइम रशिया, उसका Uzbekistan से क्या लेना देना है? तो देखिए दोस्तों, पहले ये सारे सोवियत यूनियन यूएसएसआर का ही पार्ट हुआ करते थे। 1991-2 में सोवियत यूनियन का विघटन हुआ था, उसके बाद ये छोटे छोटे देश आज़ाद हुए थे। इवन यूक्रेन भी उसी टाइम आज़ाद हुआ था। हमने सोवियत यूनियन को, यूएसएसआर को अच्छे से एक अलग वीडियो में कवर किया है। यूएसएसआर से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने वहां पे कवर किया है, जिसमें आपको हर क्वेश्चन के साथ अच्छे से इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन मिलेंगी और आपको एक पूरा का पूरा कंसेप्ट जो है वो समझ आने वाला है कि यूएसएसआर बना कैसे, क्या था यूएसएसआर, सोवियत यूनियन क्या थी, कैसे पावरफुल थी, कौन कौन से मुख्य लीडर्स थे और उसके बाद इसका विघटन कब हुआ, कैसे हुआ। तो इसको आप देख सकते हैं। आप सब जानते हैं रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चला है, हमने उस युद्ध को भी कवर किया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि सोवियत यूनियन का विघटन कैसे हुआ और फिर क्या क्या प्रॉब्लम्स इन दोनों देशों में जो सोवियत टाइम के समय से चली आ रही हैं। आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने यूक्रेन को एक अच्छे से अलग वीडियो में कवर किया है कंट्री न्यूज़ में, तो आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। इन सारे Videos के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आप हमारे यूट्यूब चैनल में जाइए Videos में, वहाँ पर भी आपको Videos मिल जाएंगी। तो वहाँ से आपको आइडिया लगने वाला है कि सोवियत टाइम का कानून जो मैंने ये लाइन यहाँ पे लिखी है तो इसका क्या मतलब है। तो चलिए अब इस लेक्चर को शुरुआत करते हैं। वीडियो को अंत तक देखेगा, करंट अफेयर पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जिसने अभी अनाउंस किया है कि वो अपने संविधान में बदलाव करेगा, तो Uzbekistan. और भी जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे वो सारे हम इस वीडियो में देखेंगे। लेक्चर को अंत तक देखेगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब अवश्य करेगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। अभी देखिए, हाल ही में ओवरवेलमिंग मेजोरिटी जो है जो Uzbekistan के वोटर ने दी है in favour of President Shavkat Mirziyoyev. Pronunciation अगर मैं थोड़ी ऊपर नीचे हो जाए तो माफ़ करिएगा। तो प्रेसिडेंट शवकत ने एक प्रपोजल दिया कि अपने देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हम रिवाइज करेंगे, जिसमें जो वोटर्स हैं उन्होंने इसके फेवर में काफ़ी वोट दिया है। अब प्रेसिडेंट जो शवकत है इन्होंने ये प्लेज किया है कि हम अपने सिटीजन्स को ज़्यादा राइट्स देंगे और इसके साथ साथ ध्यान दीजिएगा जो टू टर्म कैप है प्रेसिडेंट की, यानी कि जो एक प्रेसिडेंट दो ही बार प्रेसिडेंट बन सकता है, उसको भी हम एक्सीड करेंगे। अब यहाँ पे आगे मैं आपको बताऊंगा कि ये जनता के पक्ष में तो बातें हुई हैं, लेकिन इसके पीछे भी कहीं ना कहीं क्या है, पावर है, जो हमने सूडान क्राइसिस में भी देखी थी। अब यहाँ पे टोटल 84.54% जो टर्नआउट है वो हमें देखने को मिला है, जहाँ पे 90.21% वोटर्स ने इन प्रपोजल्स का समर्थन किया है, इनका सपोर्ट किया है और 9.35% जो है उन्होंने इसका विरोध किया है। तो अब यहाँ पे Uzbekistan में इसको वैलिड मानने के लिए, जो प्रपोजल है इसे वैलिड मानने के लिए एटलीस्ट 50% जो वोटर्स हैं वो होने चाहिए कि मतलब उन्होंने वोट कास्ट किया हो। तो यहाँ तो 84% ने कास्ट किया है, काफ़ी ज़्यादा टर्न अराउंड हमें देखने को मिला है, तो ये बड़ी इजीली एक्सेप्ट हो जाएगा। यही कारण है कि इलेक्शन कमीशन जो है वहाँ पे उसने इस referendum को वैलिड माना है, क्योंकि लार्ज नंबर में वोटर्स का टर्नआउट हमें देखने को मिला। लेकिन यहाँ पे OSCE, Organisation for Security and Cooperation in Europe, जो कि एक इंटरनेशनल इलेक्शन ऑब्जर्वर है, उसने कुछ डाउट्स जो हैं यहाँ पे वो रेज किए हैं, मुख्यतः जो referendum की प्रोसेस है इसकी फेयरनेस में। यहाँ पे है क्या बोला गया कि ये वोटिंग जो है ये तो काफ़ी वेल प्रिपेयर्ड थी, टेक्निकली बहुत ज़्यादा प्रिपेयर करके ये पूरी की पूरी वोटिंग हुई, और यहाँ पे बड़ा ज़्यादा प्रमोट किया गया इसे कि अपने राइट्स के लिए, अपने फ्रीडम्स के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा घरों से बाहर निकलिए और वोट दीजिए, और जनता ने वो वोट दिया भी। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि जो एनवायरनमेंट है, इस एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट मतलब जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है uzbekistan का, वहाँ पे पॉलिटिकल प्लूरलिज्म की कमी है, वहाँ पे कंपटीशन इतना नहीं है, जेन्युइन कंपटीशन इतना नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे OSCE, जिसकी full form Organisation for Security and Cooperation in Europe है, जो कि एक इंटरनेशनल इलेक्शन ऑब्जर्वर है, उसने काफ़ी डाउट्स को रेस किया है। यहाँ पे कुछ मुख्य चेंजेस जो हैं वो देखने को मिले हैं, जैसे कि जो प्रेसिडेंट की टर्म है पहले पाँच साल के लिए बनता था, अब उसको सेवन ईयर्स कर दी जाएगी। तो अब यहाँ पे पहले पाँच साल के लिए प्रेसिडेंट होता था, तो अब सात साल के लिए प्रेसिडेंट होगा। अब यहाँ पे ये जो प्रेसिडेंट है, जो इस समय का प्रेसिडेंट है uzbekistan का, ये अपनी सेकंड टर्म जो है वो सर्व कर रहा है, यानी ये दूसरी बार इलेक्ट होकर आया है। तो उसकी जो ये पूरा जो टेन्योर है ये 2026 में एक्सपायर हो जाएगा। तो अब ये अपना टेन्योर जो है वो बहुत ही ईजिली बढ़ा सकता है, जैसे ही ये कॉन्स्टिट्यूशन के रिफॉर्म्स कर दिए जाएंगे। तो यही एक कंसर्न है कि आप बोल तो रहे हो कि राइट्स देंगे, फ्रीडम देंगे, लेकिन अपनी जो टेन्योर है उसे भी बढ़ा रहे हैं। तो क्या इसके पीछे कहीं ना कहीं पावर को अपने पास रखना ही एक इकलौता कारण तो नहीं है? क्योंकि तुमने बोल दिया राइट्स देंगे, फ्रीडम देंगे, अब क्या पता देंगे कि नहीं देंगे, ठीक है ना। क्योंकि जब डेमोक्रेसी में जब इलेक्शन होने लगते हैं तो वहाँ पे एक डर होता है कि हम भाई हम चुनाव में जाएंगे और लड़ेंगे और जनता अगर हमें कामों से संतुष्ट होगी तो वोट देगी, नहीं होगी तो नहीं देगी। जब तुमने बोल दिया कि हम तो सीधे ये राइट और फ्रीडम तो देंगे लेकिन अपना टर्म भी जो है एक्सटेंड कर रहे हैं, तो यहाँ पे खतरा बन सकता है कि हो सकता है कि ये व्यक्ति आने वाले समय में डिक्टेटर ना बन जाए। हाल ही में मैंने सूडान क्राइसिस को कवर कराया था, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि जो मेन प्रॉब्लम है वो वहाँ पे क्या है, वो पावर ही है। अब यहाँ पे कुछ और जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं वो लाने की बात भी हुई है, मीडिया को ज़्यादा फ्रीडम देने की बात कही हुई है, और सोवियत ईरा की जो सेंसरशिप है, जो मैंने पहले भी देखा कि सोवियत यूनियन का ये पार्ट था, तो जो सोवियत के द्वारा सेंसरशिप लगाई जाती थी वो यहाँ पर भी माननीय थी और अभी तक वो चले जा रही थी, जबकि वो एक कब का इंडिपेंडेंट देश uzbekistan बन चुका है। तो अब यहाँ पे बात हुई है कि जो सोवियत ईरा की सेंसरशिप है उसे थोड़ा रिलैक्स किया जाएगा, मीडिया को थोड़ा और ज़्यादा फ्रीडम दी जाएगी।
लेकिन यहाँ पे सेल्फ सेंसरशिप जो है वो अभी भी मीडिया ओनर्स और एडिटर्स के द्वारा प्रेवलेंट है, ये होती है और इसीलिए जर्नलिस्ट जो हैं ये काफ़ी स्केप्टिकल हैं, उनके दिमाग में काफ़ी क्वेश्चन मार्क हैं कि ये जो नए कॉन्स्टिट्यूशन होगा इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा और क्या यहाँ पे सही मायने में फ्रीडम मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली है। यहाँ पे वुमेन्स राइट और जेंडर इक्वालिटी के ऊपर भी काफ़ी बातें की गई हैं। कहा गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा पावर जो है वो महिलाओं को दी जाएगी और इसके साथ साथ अगर 12 साल से छोटी उम्र की किसी भी बच्ची को कोई फिजिकल अब्यूज़ करता है तो उसे प्रोसिक्यूट भी किया जाएगा। तो ये सारे रिफॉर्म्स की बात Uzbekistan में हुई है। अपने संविधान में एक बड़ा बदलाव करने की बात Uzbekistan ने करी है और क्योंकि ये सोवियत ईरा की कंट्री है, यानी कि सोवियत यूनियन के विघटन के बाद बनी कंट्री है, जैसे यूक्रेन है, Uzbekistan है, तो इसलिए कहीं ना कहीं क्योंकि आजकल जो सिनेरियो चल रहा है, है ना, रशिया और यूक्रेन के बीच के युद्ध का, तो इसलिए कहीं ना कहीं ये थोड़ा इंपॉर्टेंट भी बन जाता है। तो आप इस चीज़ों को ध्यान रखिएगा जो भी रिफॉर्म्स की हमने बात करी है। और सबसे इंपॉर्टेंट तो देश ही है, अभी Uzbekistan में ये रिफॉर्म है, ये आपने ध्यान रखना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेगा, शेयर करेगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos के लिए एक बार हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। GK currentaffairs की ऐसी Videos के लिए चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.